Hello guys, welcome to technical PR YouTube channel. और आज के इस वीडियो में मैं आपको एक प्रॉब्लम फिक्स करके बताने वाला हूं जो कि आजकल फेस करते हैं HW22 और HW16 के यूजर्स। तो जैसा कि आप जानते हैं HW22 और HW16 जो वॉच होती है ये सपोर्ट करती है WearFit Pro एप्लीकेशन को, पर अभी हाल ही में WearFit Pro एप्लीकेशन का एक अपडेट आया है और उसके बाद आपको प्रॉब्लम हो रही है लॉगिन करने में। मतलब WearFit Pro जो एप्लीकेशन है उसके अंदर आप लॉगिन नहीं कर पा रहे हैं और आप आपकी HW16 और HW22 smart watch को यूज नहीं कर पा रहे हैं। तो इसी के लिए आज मैं आपके लिए एक सॉल्यूशन लेके आ चुका हूं जो कि 100% वर्क करेगा और लाइव मैं आपको HW22 को WearFit Pro से कनेक्ट करके बता दूंगा। तो वीडियो एंड तक देखना और अगर मेरा ये सॉल्यूशन हेल्पफुल लगे तो चैनल सब्सक्राइब जरूर कर देना और लाइक कर देना, तो मुझे बहुत अच्छा लगेगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो अब मैं आपको बताता हूँ इस प्रॉब्लम का क्या सॉल्यूशन हो सकता है। तो इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन ये है कि सबसे पहले आपको जाना है गूगल क्रोम पे या फिर आपके पास जो भी ब्राउज़र हो उसके अंदर, और उसके अंदर जाने के बाद आपको टाइप करना है WearFit Pro। यहाँ पे इस तरीके से लिखने के बाद बाय APK प्योर ऐसा लिखना है आपको। अगर आप चाहिए, अगर आपको चाहिए तो मैं आपको डायरेक्ट दे दूंगा लिंक डिस्क्रिप्शन में, तो आप वहां से डाउनलोड कर लेना। और यहाँ पे आने के बाद आपको ये वाला जो APK है ये डाउनलोड कर लेना है। तो मैं आपको डाउनलोड करके बता देता हूँ। तो यहाँ पे आपको नीचे ऑप्शन मिल जाएगा डाउनलोड APK, तो इस APK को मैं डाउनलोड कर देता हूँ। तो आप देख लीजिए डाउनलोडिंग जो है ये यहाँ पे स्टार्ट हो चुकी है। तो आप देख सकते हैं ये जो डाउनलोड है ये होना स्टार्ट हो चुका है। तो आप देख सकते हैं WearFit Pro जो एप्लीकेशन है ये डाउनलोड हो चुका है। तो इस पर क्लिक करते हैं और क्लिक करने के बाद लिखा आता है do you want to install, तो इंस्टॉल कर लीजिए। तो इसे ओपन करके बता देता हूँ आपको। तो आप देख सकते हैं सेम वैसे ही ओपन हुआ है जैसे कि प्ले स्टोर में होता है। और उसके बाद ओपन WearFit Pro और इसके बाद लॉगिन यहाँ पे भी। तो एक बार आपको लॉगिन करके बता देता हूँ। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे आपकी सारी जीमेल आ जाएगी। इसके बाद मैं इस आईडी से लॉगिन करके बता देता हूँ आपको। तो आप देख लीजिए ये लॉगिन हो चुका है और इसके बाद यहाँ पे इसने कुछ परमिशंस भी मांगना चालू कर दिया है। तो इसे मैं एक बार परमिशन दे के सेट कर देता हूँ।
तो आप देख सकते हैं ये जो एप्लीकेशन है ये प्रॉपर तरीके से चालू हो चुका है। तो अब मैं आपको बता देता हूँ। तो यहाँ पे लिखा रहा है नो डिवाइस कनेक्टेड, तो इसके अंदर मैं आपको डिवाइस कनेक्ट करके बता देता हूँ। तो ऐड डिवाइस पे क्लिक करना होगा और इसके बाद ये जीपीएस ऑन करने के लिए बोल रहा है, तो कर देते हैं ऑन। तो जीपीएस है जो है ये ऑन हो चुका है। इसके बाद मेरी वॉच का भी चेक कर लेता हूँ। ये कनेक्शन वाला ऑप्शन मैंने ऑन कर दिया है मेरी वॉच में भी। HW22 smart watch है ये। तो यहाँ पे देख लीजिए सर्चिंग लिखा आ चुका है। तो यहाँ पे देख लीजिए सर्चिंग में आ चुका है HW22, तो इस पर क्लिक कर देते हैं। तो यहाँ पे ये पेयरिंग स्टार्ट हो चुकी है HW22 smart watch से। तो आप देख लीजिए ये जो है ये पेयर हो चुका है। और इसके बाद यहाँ से आप अपने जो वॉच है इसे सेट कर सकते हैं। तो ये था आज का सॉल्यूशन और ये जो एप्लीकेशन है ये पूरी तरीके से फिक्स हो चुकी है। तो अब आप अपने हिसाब से चाहिए तो इसे सेट कर सकते हैं। और ये जो ट्रिक है ये 100% वर्किंग है। तो उम्मीद है इस ट्रिक से आपके फ़ोन की जो प्रॉब्लम है ये फिक्स हो चुकी होगी और WearFit Pro जो एप्लीकेशन है ये चलना चालू हो चुका होगा। तो अगर आज का वीडियो हेल्पफुल लगा तो लाइक ज़रूर कर देना और चैनल सब्सक्राइब ज़रूर कर देना इन्हीं वीडियोस के लिए। Thanks for watching.